Hello friends, welcome to government job genuine notification YouTube channel. Friends, metro rail bharti 2021 का notification आउट हुआ है। metro rail corporation की तरफ से recruitment notification पब्लिश कर दिया गया है। Male and female candidate eligible रहेंगे, अप्लाई कर सकेंगे। ऑल इंडिया जॉब है, आप इंडिया में किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं आप इसमें अप्लाई कर सकेंगे। ITI degree holders and diploma जिन्होंने किया हुआ है कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे। ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट है 11 मार्च 2021। 11 मार्च 2021 से ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे। Last date क्या रहेगी हम notification में क्लियर करेंगे। अगर आप इसके लिए अप्लाई करते हैं एक बार फुल notification चेक कीजिएगा। जो मेन पॉइंट रहेंगे मैं आपके इस वीडियो में क्लियर करूंगी। notification link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से भी इसको चेक कर सकते हैं या फिर आप ऑफिशियल साइट से भी चेक कर सकते हैं। सो चलिए अभी हम notification देख लेते हैं। सो ये मैं आ गई हूँ ऑफिशियल notification पर और ये Uttar Pradesh metro rail corporation limited की तरफ से भर्ती की जा रही है। और अ, सबसे पहले हम यहाँ पर डेट क्लियर करेंगे, date of issue of notification. तो ये तीन तीन दो हज़ार इक्कीस, तीन मार्च दो हज़ार इक्कीस को notification पब्लिश किया गया है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की स्टार्टिंग डेट है 11 मार्च और last date रहेगी 2 अप्रैल 2021। 11 मार्च से लेकर के 2 अप्रैल 2021 तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए डेट है 10 अप्रैल 2021 एंड इसकी जो रिटन एग्जामिनेशन होगा सीबीटी बेस्ड होगा। अभी ये डेट 17 अप्रैल 2021 है, लेकिन टेंटेटिव है, डेट चेंज भी हो सकती है। सो इसके लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो वेबसाइट चेक करते रहेगा। अब हम देखेंगे यहाँ पर application are invited from young dynamic and motivated person of Indian nationalities, direct recruitment through online registration. Okay, अब वैकेंसीज हम देखें किस किस पोस्ट पर की जा रही है। तो सबसे पहले है असिस्टेंट मैनेजर ऑपरेशंस, पचास हजार इनिशियल सैलरी रहेगी। अनरिजर्व्ड के लिए 4 vacancy, ओबीसी के लिए 1, एससी के लिए 1 एंड 1 vacancy है फीमेल कैंडिडेट के लिए। एंड मिनिमम जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है बीई बीटेक आपने इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन में आपने की है। एंड यहाँ पर डिटेल में दिया गया है, सो आप एक बार चेक कर लीजिएगा किस किस ब्रांच से मांगा गया है। एंड मिनिमम जो परसेंटेज है 60% रखी गई है अनरिजर्व्ड एंड ओबीसी कैंडिडेट के लिए। एंड अगर आप एससी एसटी कैंडिडेट हैं ना तो 50% आपका मिनिमम होना चाहिए। एज 21 से 28 साल एज लिमिट है। अब हम देखेंगे नॉन एग्जीक्यूटिव कैटेगरीज की जो पोस्ट है उनको, तो सबसे इसमें, अ, सबसे पहली जो पोस्ट है वो है station controller cum train operator. तैंतीस हजार स्टार्टिंग सैलरी रहेगी, एक सौ छियासी टोटल वैकेंसीज हैं। इसमें आपका 3 ईयर का इंजीनियरिंग डिप्लोमा आपने किया है electrical, electronics, electronics and telecommunication में या इसके इक्विवेलेंट, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। परसेंटेज वही रहेगी, अ, जो मैंने अभी आपको बताया।
मिनिमम परसेंटेज। नेक्स्ट है मेंटेनर के लिए electrical and maintainer S N T and maintainer civil के लिए इसमें बावन vacancy है, चौबीस और चौबीस वैकेंसीज हैं। उन्नीस हज़ार पाँच सौ स्टार्टिंग सैलरी है। टोटल जो वैकेंसीज की अगर हम बात करें तो दो हज़ार, सॉरी, दो सौ चौरानवे टोटल वैकेंसीज हैं। एंड इसमें जो मेंटेनर की पोस्ट है उसके लिए आईटीआई जिन्होंने किया हुआ है वो अप्लाई कर सकते हैं एनसीवीटी एंड एससीवीटी से। Okay, in electrical electrician trade में मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ एंड अगर आप रिजर्व कैटेगरी से हैं तो आपको फिफ्टी परसेंट रहेगा। ओके, एंड इसमें जो एज लिमिट है वो है इक्कीस से अट्ठाईस साल। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि आपका जो फीस रहेगी वो क्या रहेगी। सो, यहाँ पर हम नीचे देखेंगे फीस। यहाँ पर जो फीस है वो अनरिजर्व्ड एंड ओबीसी कैटेगरीज के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए है पाँच सौ नब्बे एंड अगर आप एस सी एस टी कैंडिडेट से हैं तो दो सौ छत्तीस है। लेकिन ये सिर्फ यूपी से अगर आप आपका जो स्थायी निवासी आप यूपी के हैं तभी आप इसमें अनरिजर्व के लिए पाँच सौ नब्बे एंड रिजर्वेशन जो दिया जाएगा, रिलैक्सेशन दिया जाएगा वो यूपी के अगर आप हैं स्थायी निवासी तो उन्हीं कैंडिडेट को दिया जाएगा। अगर आप अदर स्टेट से अप्लाई करते हैं तो आप जनरल कैटेगरीज में रखे जाएंगे, आपको किसी भी तरह का कोई भी जो रिलैक्सेशन दिया जाता है गवर्नमेंट के थ्रू वो आपको नहीं दिया जाएगा। अप्लाई आपको ऑनलाइन करना होगा। W W dot U P metro rail dot com पर जाकर के आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम एग्जामिनेशन सेंटर की बात करें तो इसमें जो एग्जामिनेशन है वो रखा सीबीटी बेस्ड आपका टेस्ट होगा एंड जो एग्जामिनेशन है वो लखनऊ, कानपुर, आगरा, प्रयागराज, वाराणसी, गोरखपुर, मेरठ, झांसी, बरेली एंड यहाँ पर ऑलमोस्ट सभी जो डिस्ट्रिक्ट हैं यूपी में वहाँ पर इसके सेंटर रखे जाएंगे। ओके, अब यहाँ पर हम ये और क्लियर कर लेते हैं cost of training and security bond. So यहाँ पर कुछ बॉन्ड है जो देना होगा, जैसे कि पोस्ट एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए चौरानवे हज़ार चार सौ एस सी एंड टी ओ के लिए इकतालीस हज़ार तीन सौ एंड मेंटेनर के लिए तेईस हज़ार छः सौ। ओके, सो ये आप एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा। आप फुली notification चेक कीजिएगा, तब जब आप पूरी तरह से सेटिस्फाई हों तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि जो एप्लीकेशन फीस है नॉन रिफंडेबल है। अगर आप एक बार पे कर देंगे एप्लीकेशन फीस रिटर्न नहीं होगी। ओके, अब यहाँ पर training and probation period two years का यहाँ पर दिया गया है, टू ईयर का ट्रेनिंग एंड प्रोबेशन पीरियड रहेगा। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर की। तो अगर आप असिस्टेंट मैनेजर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो इसमें आपका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है टू स्टेज होगा, रिटन एग्जाम होगा एंड then आपका document verification and medical examination होगा। अगर आप पोस्ट ट्रेन ऑपरेटर के लिए, station controller cum train operator के लिए कर रहे हैं तो आपका थ्री स्टेज में प्रोसेस रहेगी, जिसमें written test, psycho aptitude test होगा and then document verification and medical examination होगा।
अगर आप मेंटेनर पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो इसमें आपका टू स्टेज प्रोसेस रहेगी, जिसमें रिटन टेस्ट होगा and document verification and medical examination होगा। सो friends, ये थे इसके बेसिक पॉइंट। अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं एक बार पूरा notification जरूर चेक कीजिएगा। एंड जिस तरह से मैं आपको बॉन्ड के बारे में बताया, कई कैंडिडेट को नहीं पता होता है, बाद में पता होता है, तो एक बार आप चेक कर लीजिएगा। अगर आप इसके लिए आपको सुइटेबल लगता है तो ही आप इसमें अप्लाई कीजिएगा। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल रहा हो, पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर भी जरूर कीजिएगा। Thank you.